हेलो एवरीवन, मैं हूं दीपक पंत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल guruji uttarakhandi। हम यहां पर उत्तराखंड से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने आज सुबह की करंट अफेयर वीडियो में आपको बताया था कि भारत ने अभी नया मानचित्र लॉन्च किया है 2 नवंबर 2019 को, तो इसके बाद नेपाल ने उत्तराखंड के कुछ हिस्सों को लेकर अपनी आपत्ति जताई है, जो कि आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो ये हम थोड़ी देर में पढ़ते हैं, 2 मिनट के बाद लगभग। उससे पहले मैं आपको जो भारत ने नया मानचित्र आपका लॉन्च किया है, जारी किया है, उसके बारे में बता दूं। तो भारत ने 2 नवंबर 2019 को अपना नया राजनीतिक मानचित्र जारी किया है। जैसा कि हम सभी को पता है कि 31 अक्टूबर 2019 से भारत के जम्मू कश्मीर राज्य को दो अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया है। तो इसके लिए, इसको क्लियर करने के लिए भारत ने अपना राजनीतिक मैप जारी किया है 2 नवंबर 2019 को। इसमें 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश दिखाए गए हैं। यहाँ पर एक खास बात यह है कि भारत ने इस नक्शे में पाकिस्तानी कब्जे वाले कश्मीर यानी पीओके के हिस्सों को भी कश्मीर क्षेत्र में दिखाया है। जैसा कि आपने पिछले कुछ समय से भारत के जो लीडरशिप है उसके बयान सुने होंगे कि पीओके भी भारत का हिस्सा है, तो अब इन पीओके के हिस्से को ऑफिशियली तरीके से भारत के नक्शे में जारी कर दिया गया है 2 नवंबर 2019 को। इसके अंतर्गत पाकिस्तानी कब्जे वाले कश्मीर पीओके के 3 जिलों को मुजफ्फराबाद, पुंछ और मीरपुर को भारत में शामिल किया है। जैसा कि देखिए दोस्तों, आपको आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर जम्मू कश्मीर का नया मैप दिख रहा होगा, जिसका सोर्स है पीटीआई। यहाँ पे आप देखिए जो आपको ब्लू कलर में दिख रहा है वो लद्दाख का क्षेत्र है और जो आपको अलग दिख रहा है वो आपका जम्मू कश्मीर का क्षेत्र है। मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि लद्दाख में 2 जिले कारगिल और लेह शामिल हैं। साथ ही जो गिलगित और बाल्टिस्तान का एरिया जो है वो भी लद्दाख के क्षेत्र में ही दिखाया गया है। जबकि जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में 20 जिले दिखाए गए हैं। आजादी के समय जम्मू कश्मीर में 14 जिले थे, जो अब बढ़ के देखिए जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में 20 जिले और लद्दाख में 2 जिले कारगिल और लेह शामिल हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह जो राजनीतिक मानचित्र है यह 31 अक्टूबर 2019 को भारत के राजनीतिक भूभाग में हुए चेंजेस, यानी पहले जम्मू कश्मीर एक पूरा पूर्ण राज्य था, लेकिन 5 अगस्त 2019 को जब धारा 370 हटाई गई तो उसके बाद 2 नए केंद्र शासित राज्य बने, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। अब देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं भारत नेपाल विवाद क्या है। जी हाँ, जैसे ही भारत ने 2 नवंबर 2019 को अपना मानचित्र जारी किया, उसके बाद 6 नवंबर 2019 को नेपाल ने इस राजनीतिक नक्शे पर आपत्ति जताई है। उनके अनुसार उत्तराखंड के कालापानी और लिपुलेख क्षेत्र नेपाल के दार्चुला धारचूला जिले के हिस्से हैं। यह जानकारी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने दी और उन्होंने इसका खुलकर पॉइंट टू पॉइंट अपोज किया, जबकि नेपाल सरकार की तरफ से यह जो जानकारी, यह जो आपत्ति जताई गई, वह जताई गई नेपाल सरकार के प्रवक्ता संचार एवं सूचना मंत्री गोकुल प्रसाद बस्कोटा के द्वारा। तो दोस्तों, जैसा कि आपको देखिए आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर मानचित्र में बिल्कुल साफ-साफ दिख रहा होगा, जो लेफ्ट साइड में यहाँ पर है यह उत्तराखंड का हिस्सा है, जहाँ पे हम इस साइड हैं। और देखिए जो आपका बॉर्डर लगता हुआ है यह नेपाल से बॉर्डर है। तो जो ये काला पानी है, काला पानी आपका कैलाश मानसरोवर यात्रा यानी कैलाश मानसरोवर रूट पर पड़ता है। तो इस काला पानी के हिस्से में ही नेपाल ने अपनी आपत्ति जताई है। अब देखिए हम थोड़ा सा काला पानी के बारे में पढ़ लेते हैं। आप थोड़ा सा मैप को ध्यान में रखिएगा कि ये कौन से बॉर्डर पे है। देखिए बिल्कुल बॉर्डर पे आपका उत्तराखंड और नेपाल के बॉर्डर पर है। अब दोस्तों जो नेपाल ने कहा है, नेपाल ने कहा है कि अट्ठावन साल पहले काला पानी में जनगणना नेपाल के द्वारा ही कराई गई थी। इससे यह ऐतिहासिक प्रमाण मिलता है कि यह हिस्सा नेपाल का है। अब जो काला पानी है, काला पानी छत्तीस सौ मीटर ऊंचाई पर कैलाश मानसरोवर मार्ग पर स्थित एक तीर्थ स्थल है भारतीयों का। यहाँ पर रंग समुदाय के लोग रहते हैं और रंग समुदाय के लोग यहाँ पर अस्थि विसर्जन भी करते हैं। काला पानी काली नदी का उद्गम है, जहां पर एक काला मा, काली माता का मंदिर भी है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, हम सभी को पता होगा कि 1816 के सिंगौली में अंग्रेजों और नेपाल गोरखाओं के बीच जो संधि हुई थी, उसमें जो यह काला पानी है यह भारत और नेपाल दोनों देशों दोनों देशों की सीमा को सीमांकन करती है, अंकन करती है। और यही जो काली नदी है, बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है कि काली नदी को उत्तराखंड में क्या कहा जाता है, तो यही जो काली नदी है इसको टनकपुर में शारदा कह दिया जाता है। और जो ये काला पानी है इसकी लिपुलेख से दूरी लगभग 15 किलोमीटर है और गुंजी जो कि खुद मानसरोवर यात्रा पर एक स्थित है, उससे यह काला पानी की दूरी मात्र 9 किलोमीटर है। दोस्तों अब थोड़ा सा जो यहाँ पे विवाद है वह क्या है, जो काला पानी की जमीन है भारत के गर्ब्याल और गुंजियालों के नाम पे दर है, दर्ज है। और जो धारचूला की ओर से गर्ब्यांग के समीप काली नदी में सीतापुर से ही भारत और नेपाल के बीच आवाजाही होती है। यहाँ के लोगों का कहना है कि यह पूरी जमीन राजा नेपाल ने, यानी नेपाल के राजा ने भारतीय रंग समुदाय के लोगों को दी थी और आज भी गुंजी गांव के लोगों के पास राजा के मुहर वाले दस्तावेज मौजूद है। मैं आपको बता दूं कि जो नेपाल का अंतिम गांव है भारतीय सीमा से लगता हुआ छांगरू, वह काला पानी से 17 किलोमीटर दूर है। और इस छांगरू और चीन सीमा पर स्थित टिंकर गांव में भी रंग समुदाय के लोग ही रहते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब भारत और चीन की लड़ाई हुई थी सन उन्नीस सौ बासठ में, तो उसके बाद से काला पानी और जो यह लिपुलेख एरिया है यह Indian Tibet police force, border police यानी भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस द्वारा कंट्रोल में है। तो दोस्तों देखिए, इसकी जो जिम्मेदारी है वह अब जो सचिव, विदेश सचिव हैं उनको दे दी गई है। आपको आपकी स्क्रीन पर एक बार फिर से मैप दिख रहा होगा, इस मैप को आप देखिए। क्यों आपको यह जानकारी देना बहुत जरूरी है, क्योंकि यदि आप भविष्य में प्रशासनिक अधिकारी बनते हैं और आपकी इस सीमा क्षेत्र पर ड्यूटी लगती है या आप यहाँ पे कार्यरत होते हैं तो आपके लिए यह जानकारी लेना बहुत महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों यदि आपको इसके बारे में कुछ अधिक पता हो या अगर हमारे उत्तराखंड के भाई बंधु जो इस बॉर्डर क्षेत्र से रहते हैं और उनको इसके बारे में कुछ जानकारी हो तो आप भी कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर रख सकते हैं। तो इसी आशा में कि आप उत्तराखंड में रहकर सरकारी नौकरी की तैयारी बड़े जोश और बड़े मनोयोग के साथ कर रहे होंगे। मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय उत्तराखंड।